नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. तो आज हम लोग एक वीडियो लाए हैं chausa ke yuddh के बारे में। अब यहाँ पर आप चौसा से चौसा आम मत समझ लेना, ये चौसा एक जगह है जो बिहार में है, वहीं पर ये युद्ध लड़ा गया था, इसीलिए इस युद्ध का नाम पड़ा chausa ka yuddh. तो चौसा के युद्ध में दो पार्टियां थी, जिसमें एक पार्टी थी हुमायूँ यानी मुगलों की, दूसरी थी शेरशाह सूरी की। ये युद्ध 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को जो आधुनिक बिहार है इस राज्य में एक बक्सर जिला है, वहाँ पे एक गांव है चौसा, वहीं पे लड़ा गया था। इस भयंकर युद्ध में शेरशाह सूरी विजयी हुआ था और हुमायूँ अपनी जान बचाकर इस रणभूमि से भाग गया था। अब हम लोग कुछ हुमायूँ के बारे में जान लेते हैं। हुमायूँ का जो जन्म है वो 6 मार्च 1508 को हुआ था काबुल में। काबुल एक जगह है अफगानिस्तान में, बल्कि उसकी राजधानी है। हुमायूँ जो है बाबर का पुत्र था। तो जैसा कि नियम है कि बाप मर जाता है तो बेटा गद्दी पे बैठता है। जब बाबर 29 दिसंबर 1530 को मरा तो उसका बेटा हुमायूँ राजगद्दी पे बैठा। हुमायूँ का एक सौतेला भाई भी था जिसका नाम था कामरान मिर्ज़ा। इसने काबुल और लाहौर के शासन को संभाला था। ये भी मरने से पहले बाबर ने इस तरीके की व्यवस्था कर दी थी ताकि दोनों भाइयों में लड़ाई न हो। आप तो जानते ही हैं राजगद्दी के लिए अक्सर मुगलों में लड़ाइयाँ होती रही हैं। इतनी व्यवस्था करने के बाद भी कामरान आगे जाकर हुमायूँ से प्रतिद्वंद कर बैठा और वो लड़ाई करने लगा, जिसमें इसके बाद हुमायूँ ने सारा शासन संभाला। जहां अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उत्तर भारत के हिस्से पर हुमायूँ ने 1530 से 1540 यानी 10 साल तक, फिर उसके बाद 1555 से 1556 यानी एक साल तक का शासन संभाला था। अब बात करते हैं दूसरी पार्टी के बारे में यानी शेरशाह सूरी के बारे में। शेरशाह का जन्म 1486 पंजाब के होशियारपुर शहर में बिजवाड़ा नामक स्थान पर हुआ था। उनका असली नाम फरीद खान था, पर शेरशाह के रूप में उन्हें जाना जाता था क्योंकि माना जाता है कि उन्होंने बचपन में छोटी अवस्था में ही एक शेर को मार दिया था, इसलिए उनको शेरशाह बुलाने लगे। उनके कुल का नाम सूरी था क्योंकि उनके गृह नगर का नाम सुर था, इसी पर उनके कुल का नाम सूरी पड़ा था। बात करें शेरशाह सूरी के दादा का, तो उनके दादाजी का नाम इब्राहिम खान सूरी, जो नरनौल क्षेत्र में एक जागीरदार थे, जो उस समय के दिल्ली के शासकों का प्रतिनिधित्व करते थे। उनके पिता पंजाब में एक अफगान रईस जमाल खान की सेवा करते थे। शेरशाह के पिता की चार पत्नियां थीं, जिससे आठ बच्चे पैदा हुए थे। शेरशाह का बचपन बहुत ही मुश्किलों से गुजरा था क्योंकि उसकी सौतेली माँ उसे बहुत सताती थी। उन्होंने घर छोड़ दिया और जौनपुर में पढ़ाई की। पढ़ाई पूरी कर शेरशाह 1522 में जमाल खान की सेवा में चले गए, पर उनकी सौतेली माँ को ये पसंद नहीं आया, इसलिए उन्होंने जमाल खान की सेवा छोड़ दी और बिहार के स्वघोषित स्वतंत्र शासक बहार खान नूहानी के दरबार में चले गए थे।
आपको मैं बता दूं, शेरशाह नाम बहार खान नुहानी ने ही दिया था। फिर इसके बाद जब शेरशाह के पिता मरे तो इन्होंने अपने पैतृक जागीर पर कब्जा कर लिया। बहार खान के दरबार में वो जल्द ही अब उनके सहायक नियुक्त हो गए और बहार खान के नाबालिग बेटे के शिक्षक और गुरु बन गए। लेकिन कुछ वर्षों में शेरशाह ने बहार खान का समर्थन खो दिया, इसलिए वो 1527 से 1528 में बाबर के शिविर में शामिल हो गए। बहार खान की मौत पर शेरशाह नाबालिग राजकुमार के संरक्षक और बिहार के राज्यपाल के रूप में लौट आए। बिहार का राज्यपाल बनने के बाद उन्होंने प्रशासन का पुनर्गठन शुरू किया और बिहार के मान्यता प्राप्त शासक भी बन गए। दोनों पार्टियों के बारे में जानने के बाद हम अब हम लोग बात करेंगे Battle of Chausa के बारे में। इस युद्ध में हुमायूं इसलिए हार गया क्योंकि उसने अफगानों पर कोई भी ध्यान नहीं दिया था। शेर खान ने एक दूत हुमायूं की सेना का मुआयना करने के लिए भेजा था, जिससे उसकी कमियों के बारे में पता चल सके, यानी कि एक जासूस भेजा था। और जैसे ही सारी जानकारी मिल गई, शेर खान ने रात में ही हुमायूं की सेना पर हमला कर दिया। युद्ध से पहले शेर खान ने कहा था, अगर भाग्य ने मेरी सहायता की और सौभाग्य मेरा मित्र रहा तो मैं मुगलों को सरलता से भारत के बाहर निकाल दूंगा, जो बाद में सच भी साबित हुआ। Battle of Chausa की शुरुआत कुछ इस तरीके से हुई थी। हुमायूं का सबसे प्रबलतम शत्रु तो शेर खान था ही। हुमायूं जो है बंगाल की विजय के बाद निश्चिंत होकर आराम फरमाने लगे। बंगाल में हुमायूं को आराम करता देख शेर खान ने सबसे पहले चुनार, बनारस, जौनपुर, कन्नौज, पटना और छोटे मोटे राज्यों को अपने अधिकृत कर लिया। इस घटना के बारे में फिर बाद में हुमायूं को पता चला तो हुमायूं विचलित हो गया। मलेरिया के प्रकोप से हुमायूं की सेना वैसे ही परेशान थी, इसलिए हुमायूं ने सेना की एक छोटी सी टुकड़ी छोड़कर आगरा के लिए कूच कर दिया। इस बारे में शेरशाह सूरी को पता चल गया कि हुमायूं आगरा लौट रहा है, तो मार्ग में ही हुमायूं को घेरने का निश्चय किया। हुमायूं ने वापसी में अनेक गलतियां की। सबसे पहले उसने अपनी सेना को दो भागों में बांट दिया। सेना की एक टुकड़ी दिलावर खान के अधीन मुंगेर, जो बिहार में एक जगह है, उस पर आक्रमण करने के लिए भेजी गई थी और सेना की दूसरी टुकड़ी के साथ हुमायूं खुद आगे बढ़ रहा था। हुमायूं के सैन्य सलाहकारों ने उसे सलाह दिया था कि वह गंगा के उत्तरी किनारों से चलता हुआ जौनपुर पहुंचे और गंगा पार करके शेर खान पर हमला करे, लेकिन उसने उन लोगों की बात नहीं मानी। वो गंगा पार कर दक्षिण मार्ग से ग्रैंड ट्रंक रोड से चला गया। यह मार्ग शेर खान के नियंत्रण में आता था। आपको तो पता ही है, ग्रैंड ट्रंक रोड शेर खान ने बनवाया था, यानी शेर शाह सूरी ने बनवाया था।
इसके बाद कर्मनासा नदी के किनारे चौसा जो जगह है जहाँ पे ये युद्ध हुआ, उस पर उसे शेरशाह के होने का पता चला, इसलिए वो नदी पार करके शेरशाह पर आक्रमण करने को उतारू हो उठा। लेकिन यहाँ भी उसने लापरवाही बरती। उसने तुरंत शेरशाह पर आक्रमण नहीं किया। वो तीन महीनों तक गंगा नदी के किनारे समय बर्बाद करता रहा, पता नहीं क्यों। शेर खान ने इस बीच उसे धोखे से शांति वार्ता में उलझाए रखा और अपनी तैयारी करता और बरसात आने के समय का प्रतीक्षा भी करता रहा। वर्षा के शुरू होते ही शेर खान ने आक्रमण की योजना बनाई। हुमायूँ का शिविर जहाँ पर था, यानी गंगा और कर्मनासा नदी के बीच में, वो एक नीची जगह थी, इसलिए बरसात का पानी उसमें भर गया। मुगलों का तोपखाना नाकाम हो गया क्योंकि पानी भर गया था और सेना में अव्यवस्था व्याप्त हो गई। इसका लाभ उठाकर 25 जून पंद्रह की रात में शेरशाह ने मुगल छावनी पर अचानक धोखे से आक्रमण कर दिया। मुगल खेमे में खलबली मच गई। सैनिक अपने प्राण बचाने के लिए गंगा नदी में कूद गए। उनमें कुछ डूबे और कुछ अफगान सेनाओं के द्वारा मारे गए। हुमायूँ खुद भी अपनी जान बचाकर गंगा पार करके भाग गया। भागने के बाद हुमायूँ छिपता फिरता रहा। फिर उसने एक योजना बनाई। इसके बाद बिलग्राम का युद्ध भी होगा 1540 में, फिर से शेरशाह सूरी और हुमायूँ के बीच में। तो इसके बारे में मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको, बिलग्राम यानी कन्नौज का युद्ध है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.